lawyer बन के इस देश की सेवा करने का मौका देता है आपको ये एग्जाम जिसका नाम है CLAT 2024। तो क्या आप भी चाहते हैं इस देश की सेवा करके अपने लिए एक ऐसा नोबल प्रोफेशन चूज करना जहां से आपको लोगों के लिए कुछ करने का मौका मिलता है, इस दुनिया के लिए, इस देश के लिए, इन के लिए कुछ करने का मौका मिलता है। तो कहीं ये जो आपका मौका है ये छूट ना जाए, तो इसी के लिए आपके सामने है लास्ट चांस। जी हाँ, लास्ट चांस रह गया है आपके लिए इस सुनहरे मौके का फायदा उठाने के लिए, जहां पर आपको मौका मिलता है देश के प्रतिष्ठित इंस्टीट्यूशंस में जाके lawyer बनने का, और उसके लिए आपको एग्जाम देना पड़ता है CLAT का। CLAT 2024 का पेपर थर्ड दिसंबर को होने वाला है और इसकी लास्ट डेट जो फॉर्म की भरने की है वो है थर्ड नवंबर। तो अभी तक भी अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है तो चांस बाकी है, फटाफट से फॉर्म भर दो इसका और अपने लिए एक बेहतरीन career के दरवाजे खोल दो। लेकिन जब आप वो फॉर्म भरते हैं तो एक चीज आपको हमेशा परेशान करेगी, और अगर वो आपको भी परेशान कर रही है अभी तक तो आपको सेशन के एंड तक बने रहना है मेरे साथ इसी चैनल पर, तो क्योंकि इसी पे मैं आपको बताऊंगा कि वो जो परेशानी है उसका सोल्यूशन आपको कैसे मिल सकता है। तो वो सोल्यूशन जानना चाहते हो? अगर जानना चाहते हो तो आओ शुरुआत करते हैं सेशन की और देखते हैं कि वो क्या है सोल्यूशन, क्योंकि अब एनएलयू का सपना अब होगा अपना ये सेशन को देखने के बाद। अगर चाहते हो कि ये जो सपना देखा है आपके आपके घर वालों ने आपके लिए कि आप एक बेहतरीन और सुनहरा भविष्य बनाए, तो उसके लिए आपके सामने आ चुका है ये रामबाण सेशन, जहां पर आप जाके फटाफट से इस सेशन को देखकर फॉर्म भर दो और अपने लिए एक career चुन लो। वो प्रॉब्लम आती है कि हम कैसे भरें प्रेफरेंस लिस्ट, कहां कहां से कौन कौन से एनएलयूज को पहले रखें जहां पर हमारे को फायदा मिलेगा, तो वो आपके सामने लेके आया हूं। तो पहला लिस्ट आपको भरना है वो है एनएलएस बैंगलोर। ये वो इंस्टीट्यूशन है जो एक तरीके से आपके लिए आ, कहते हैं ना जिसको मेका या किसी के लिए बाइबल, कुरान, रामायण, ये चीज बन जाती है। तो ये एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जहां पर अगर आपने इस रास्ते पर कदम रख दिया और इस रास्ते को पार करके वहां तक चले गए तो आपका एक सुनहरा भविष्य बनना तय है, पक्का है। दूसरा आपको भरना है, second is NALSAR Hyderabad. Second आपको अपनी प्रेफरेंस लिस्ट में भरना चाहिए नालसार हैदराबाद, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आपके पास थर्ड और फोर्थ पे आता है NUJS Kolkata and NLU Jodhpur. So third number पे आप भर सकते हैं कोलकाता, थर्ड फोर्थ पे आप भर सकते हैं जोधपुर, या आप इनको इंटरचेंज भी कर सकते हैं। दोनों आपको बहुत और बेहतरीन आपको प्लेसमेंट्स और एक अच्छा पढ़ाई का माहौल देते हैं। डिपेंड करता है कि आप कौन सी स्टेट के भी हैं, उसके बेस पे भी आप इनको ऊपर नीचे कर सकते हैं, क्योंकि डोमिसाइल आपका उसी स्टेट का होगा। उसके बाद।
आपके पास GNLU Gandhinagar and NLU Bhopal है जो आप जाके भर सकते हैं। Again that depends on your state as well, otherwise दोनों के दोनों GNLU Gandhinagar and NLU Bhopal gives you a very very good studies environment as well as infrastructure, faculties, बहुत कुछ, और प्लेसमेंट्स तो आपको ये देते ही हैं। तो इसको आप भर सकते हैं on your fifth and the sixth position. Seventh and eighth के लिए you can take HNLU Raipur and NLU Orissa. That is a very good, uh, institutions, again of good reputation that can help you out. Then next comes Mumbai and RML Lucknow. ठीक है, मुंबई का आप यहाँ पर इसको अभी इंफ्रास्ट्रक्चर देख के मत जाए, लेकिन इसका आप, अ, पोजीशन देखिए, प्लेसमेंट देखिए कि कहाँ पर है। तो this gives you a very very good option to fill in the upper side of your preference list. Then from, uh, 11 onwards आपके सामने ये पूरी की पूरी लिस्ट है जो कि आप फॉलो कर सकते हैं। Rajiv Gandhi National University of Law, National University of Advance Legal Studies Kochi, uh, Chanakya National Law University, CNLU Patna. और अब आपको सीएनएलयू पटना के बारे में भी एक अपडेट आ चुका है जो आपको पता होगा कि बीबीए एलएलबी अगर वहाँ से कोई कर रहा है तो बीबीए एलएलबी के लिए आपका कॉमर्स स्टूडेंट होना जरूरी है, वरना आपको वहाँ एडमिशन नहीं मिलेगा। साइंस और ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट बीबीए एलएलबी नहीं कर सकते सीएनएलयू पटना से। उसके बाद N, N U S research of law, N U S L R Ranchi से, Maharashtra National Law University Nagpur, NLU Assam, Damodaram Sanjeevaiah National Law University that is from Visakhapatnam. ये आपके 11 टू 17 बन जाता है। और उसके बाद आपके लिए रेस्ट इन द लिस्ट में आता है NLU Tamil Nadu, Himachal Pradesh National Law University Shimla, NLU Sonipat, NLU Aurangabad, NLU Jabalpur, NLU Silvassa and NLU Tripura. Right, so ये पूरी की पूरी लिस्ट आपके लिए आ जाती है। इनमें से आप थोड़े से जो लास्ट के हैं इनको अगर ट्वीक करके ऊपर नीचे करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं आप, क्योंकि इसमें ज्यादा आपको फर्क नहीं लगेगा। वो डिपेंड करता है कि आपके घर से भी कौन सी कौन से, अ, इंस्टीट्यूट्स पास हैं। तो कई बार आप प्रेफरेंस लिस्ट इस बेसिस पे भी भर देते हो कि एज ऑफ द इंस्टीट्यूट क्या है, फैकल्टी कैसी है, अ, प्लेसमेंट कैसे है, अ, वहां पर एक्सपोजर मिलेगा या नहीं मिलेगा, प्रॉक्सिमिटी कैसी है। और कई बार आप अपना जो, अ, प्रेफरेंस लिस्ट है वो बेस करते हो कि आपके घर से भी क्या प्रॉक्सिमिटी है, कितनी पास है, कितनी दूर है। इन सारे फैक्टर्स के बेस पे आप अपनी प्रेफरेंस लिस्ट भर देते हो। तो ये सारी चीजें थी। और उसके साथ साथ ही अगर आप चाहते हैं तो हमारे लिए ये स्प्रिंट 2.0 बैच आ चुका है जो आपको ये लास्ट 1 मंथ में देगा भरपूर तैयारी। अगर आप चाहते हैं ये बैच लेके हमारे साथ प्रैक्टिस करना उन्हीं क्वेश्चंस की जो पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस हैं और आपके CLAT में आएँगे, तो ये आपको डेफिनेटली बहुत हेल्प करने वाला है। तो आप जाके ये बैच स्प्रिंट 2.0 ले सकते हैं और कोड लगा सकते हैं इसमें वाई सेवन वन थ्री जो आपको देगा मैक्सिमम डिस्काउंट। तो फटाफट से जाइए, सोच क्या रहे हैं, कहीं आपकी ट्रेन छूट ना जाए, क्योंकि मौका है आखिरी और आपको जाना है जरूरी कहाँ पे, एनएलयू में। और ये एनएलयू का सपना हम करेंगे अपना एक दूसरे की हेल्प करके। तो आइएगा फटाफट से, कोड याद रखिएगा वाई सेवन वन थ्री। और उसी के साथ साथ मेरे वो सारे बच्चे जो इस वक्त, जो इस वक्त क्लास इलेवेंथ में है और उन्होंने सोच लिया है कि उनको भी law करना है, उनको भी एक बेहतरीन lawyer बनना है, तो आप हमारी यहाँ पर साइट पे जाएंगे, यहाँ ऑल कोर्सेज पे जाएंगे। ऑल कोर्सेज पे जैसे ही आप जाएंगे, अंडर ग्रेड पे आपको दिखेगा law एंट्रेंसेस और दिखेगा law का महापैक। ये law का महापैक आपको देता है फिफ्टीन मंथ्स की पूरी प्रिपरेशन दीजिए। हाँ, यहाँ पर देखिए वैलिडिटी फिफ्टीन मंथ्स की है, thirty nine test series, one fifty five e books, one books, ये आपको सब कुछ दिया जाएगा इसके अंदर। और इसमें आपको सिर्फ कोड लगाना है वाई सेवन वन थ्री और कर देना है अप्लाई। तो आपको ये सत्रह हजार बीस रुपए में पूरे साल की प्रिपरेशन, जितने बैचेस आएंगे सबका एक्सेस आपको मिलेगा प्रिपरेशन करने के लिए। तो आप फटाफट से जाइए, मैं इसको बढ़ा देता हूँ। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये बैच सेवेंटी फोर थाउजेंड का, लेकिन अगर आप ये कोड लगाते हैं, अगर आप ये कोड लगाते हैं वाई सेवन वन थ्री तो आपको मिल जाएगा मैक्सिमम डिस्काउंट। तो फटाफट से जाइए और कोड लगाइए वाई सेवन वन थ्री और पा जाइए ये मैक्सिमम डिस्काउंट। तो फटाफट से फॉर CLAT 2025 जो कि होगा दिसंबर 2024 में, तो आप जाके फटाफट से इस law को करना है अगर आपको कॉन्कर, तो लेना है आपको law का महापैक एट Adda247। याद रखिएगा, नाम है आशीष गर्ग, पढ़ाता हूं आपको इंग्लिश लैंग्वेज और क्रिटिकल रीजनिंग। तो अगर आप भी चाहते हैं सक्सेसफुल होना, जुड़ जाइए मेरे साथ, कर रहा हूं आपका इंतजार यहीं पर। जय हिंद, जय भारत।